Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 4। देखो क्या कह रहा था, simple interest on a certain sum of money for 3 years at 5% per annum is 1200। क्या कह रहा है आपसे ये देखो, ये बोल रहा है the simple interest on a certain sum of money for 3, मतलब 3 साल के लिए जो सिंपल इंटरेस्ट है S I for 3 years है ना, 3 साल के लिए जो एस आई है, S I for 3 years है, वो कितना है आपके पास 1200 है ना, कितना दे रखा है 1200। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको 5 दे रखा है। क्या हो गया आज इसको यार, हाँ तो कैसे निकालेंगे, एस आई का फॉर्मूला जानते हो आप, एस आई इक्वल्स टू क्या होता है, P multiply R multiply T upon 100। तो ये हो गया है 1200। पी का वैल्यू कितना है आपके पास, एक सेकंड, ये ऐसा ही दे रखा है ना, ऐसे ठीक है। पी अपन को गिवन नहीं है, रेट 5% है और टी हमारा 3 साल के लिए है ना, तो 1200 मल्टीप्लाई 100 अपॉन 5 मल्टीप्लाई 3 इक्वल्स टू टी। 3 4 ज़ा 12, 5 2 ज़ा 10, 4 2 ज़ा 8 और 1000। पी का वैल्यू कितना हो गया, 8000 हो गया। क्लियर है यहाँ पर। अब हम वैल्यू निकालना शुरू करते हैं अपनी, है ना। अब देखो हमारा पी हो गया है 8000 रुपीज और आर का वैल्यू हो गया है 5%। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है सर, समझ में आ गया। अब ध्यान देना, मैं कह रहा हूं आपसे firstly interest for first year है ना, 1 ईयर, 1 ईयर के लिए इंटरेस्ट कितना होगा भाई, 8000 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 1 अपॉन 100, 0 से 0 गया, 8 5 40 और ये 400 रुपीज। अब जो आपका प्रिंसिपल होगा आफ्टर 1 ईयर 8000 प्लस 400 8400 रुपीज हो जाएगा। भरेगा नहीं होएगा? बिल्कुल हो जाएगा सर। अब इंटरेस्ट जो लिख रहा हूं मैं, ध्यान देना, interest for second year, second year पर जो इंटरेस्ट होगा वो 8400 मल्टीप्लाई 5 1 अपॉन 100, डबल जीरो से डबल जीरो गया, मल्टीप्लाई कर दो भाई, 84 से मल्टीप्लाई कर दो 5 को, कितना हो गया 420। तो जो प्रिंसिपल होगा आफ्टर सेकेंड ईयर 8400 में ऐड कर दो 420, तो ये 0, ये 2 4 4 8 और 8820 रुपीस, ये प्रिंसिपल हो गया आफ्टर सेकंड ईयर, है ना, ये भी ठीक है। अब आगे प्रिंसिपल आफ्टर सेकंड ईयर आ गया 8820। अब नेक्स्ट देखो क्या है, अब मुझे तीसरे 3 साल के लिए बोल रहा था, 3 साल के लिए। अब अगला देखो, Interest after या interest for third year 8820 और रेट ऑफ इंटरेस्ट वही 5 है, टू ज़ा टू फोर ज़ा एट, फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू। तो जो अब आपका प्रिंसिपल लिखो या इसको अमाउंट लिखो, एक ही बात है। Amount after 3 years 8820 plus 441, 8820 plus 441, 9261 rupees, 9261 rupees. ये है आपके पास आ, 3 साल के बाद अमाउंट की बात कर रहा हूं, अमाउंट की बात कर रहा हूं ना, 3 साल के बाद क्या है, ये मेरा अमाउंट है। मुझे क्या फाइंड करना था, find the amount due and the compound interest, है ना, C I, amount minus principal, 9261 minus कितना हो रहा था ये मेरे पास, फर्स्टली प्रिंसिपल अपना 8000 था ना, ये नहीं है प्रिंसिपल, ये तो अ, ऐसा ही दे रखा था, सिंपल प्रिंसिपल अपना 8000 निकाला था ना, 8000 इसमें से लेस करेंगे 9000, तो 1261 rupees is your C I. Clear हुआ है यहाँ पर? तो ये दो अमाउंट निकल के आ गए हैं। This is complete example number 4। Next मिलेंगे फिफ्थ पर। यार प्लीज जो भी स्टूडेंट्स न्यू हैं, जुड़ चुके हैं चैनल से, please like share and subscribe, okay, GAJVAKRA ACADEMY। And जो भी आपके स्टूडेंट्स हैं फ्रॉम जूनियर सीनियर या रिलेटिव जो क्लास 8 से 12 तक का मैथमेटिक्स देख रहे हैं, तो उसके लिए प्लीज आप सजेस्ट करिए चैनल को, शेयर कीजिए चैनल के लिंक को और जोड़िए स्टूडेंट्स को, ताकि अपन नेक्स्ट जो क्लासेज हो रही है, लाइव सेशंस हो रहे हैं और टीचर्स यहाँ पर बुलाने के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर एक माहौल क्रिएट हो जाए मस्त सा। ओके, तो नेक्स्ट मिलेंगे एग्जाम्पल नंबर फिफ्थ पर।